हेलो एवरीबॉडी, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study Blaster पर और मेरा नाम है दिनेश आर्य। आज बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज आपके लिए लेकर आया हूं। RAJASTHAN BOARD, BOARD OF SECONDARY EDUCATION RAJASTHAN Ajmer का जो सिलेबस है, नया रिवाइज्ड सिलेबस है 2021 के लिए, उसके बारे में हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे कि कौन-कौन से चैप्टर, कौन-कौन सी चीजें आपके एग्जाम में आने वाली हैं और कौन-कौन से चैप्टर्स जो हैं हटा दिए गए हैं। क्योंकि आपको पता है कि कोविड की वजह से स्कूल्स जो है वो लेट चालू हुए हैं और उसी वजह से कोर्स को थोड़ा सा शॉर्ट किया गया है, सिलेबस को कम किया गया है। तो वो कौन-कौन से चैप्टर्स जो हैं आपके एग्जाम में आने वाले हैं और कौन से नहीं आने वाले हैं, तो इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा क्योंकि हर एक एक पॉइंट आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है रिवाइज्ड सिलेबस, ये देखिए इस पॉइंट को आप ध्यान रखिएगा, रिवाइज्ड सिलेबस, ठीक है, revised syllabus for board exam 2021, यानी कि 2021 के लिए आपका ये जो एग्जाम होना है उसका ये रिवाइज सिलेबस है। अब देखिए आपका पेपर जो है वो 3 घंटे 15 मिनट का होगा, ये चीज आप ध्यान रखिएगा कि पेपर आपका 3 घंटे 15 मिनट का रहेगा और पेपर में जो टोटल मार्क्स रहेंगे वो 80 और आपके सेशनल यानी कि स्कूल से जो सत्रांक जाएंगे वो 20। तो इस तरह से आपका टोटल पेपर कितने का हो गया, 100 मार्क्स का, यानी कि 100 नंबर का आपका पेपर रहेगा। अब अगर बात करें एरिया ऑफ लर्निंग, तो आपको रीडिंग यानी कि आपकी जो रीडिंग स्किल है उससे 14 नंबर के क्वेश्चन आएंगे, राइटिंग पार्ट से 14, ग्रामर से 15 और टेक्स्ट बुक गोल्डन रेस से 23 नंबर और आपकी जो सप्लीमेंट्री बुक है रिजोल्यूशन उससे 10 नंबर के क्वेश्चन, रोड सेफ्टी एजुकेशन से 4 नंबर का क्वेश्चन जो है आपको पूछा जाएगा। और ये सारी चीजें हम हमारे चैनल पर जल्दी ही लेकर आने वाले हैं, तो इसलिए चैनल पर बने रहिएगा। अब रीडिंग सेक्शन में अगर हम बात करें तो आपसे पूछे जाने हैं यहाँ पर 2 अनसीन पैसेजेस जो कि 350 वर्ड्स के रहेंगे और उसी से आपको यहाँ पर क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद है आपका पैसेज 1 जो है उसमें क्या होगा, 150 मार्क्स का, अ, पैसेज आपका रहेगा और एक पैसेज से आपके क्वेश्चन होंगे 7 मार्क्स के। सेकंड पैसेज जो है वो 250 वर्ड्स का रहेगा और उसी में से आपसे 7 मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो इस तरह से रीडिंग सेक्शन से कितने मार्क्स के क्वेश्चन हो गए, 14 मार्क्स के क्वेश्चन यहाँ पर हो गए। अब हम आगे चले राइटिंग पार्ट से, तो राइटिंग पार्ट में आपको क्या-क्या चीजें पूछी जानी है। देखिए लेटर राइटिंग आएगा आपका, और लेटर राइटिंग के अंदर कौन-कौन से लेटर हो गए, इनफॉर्मल लेटर जो कि फैमिली या फ्रेंड को लिखा जाता है, और दूसरा हो गया आपका फॉर्मल लेटर्स, ठीक है, एक इनफॉर्मल और दूसरा फॉर्मल जो कि आप किसी एडिटर को, न्यूज़पेपर को, मैगजीन को, स्कूल के प्रिंसिपल को, ये हो गया है ना। और उसी के साथ ही ईमेल भी कई बार पूछ लिया जाता है। और तीसरी बात जो है, सेकंड जो क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाएगा वो पूछा जाएगा एक शॉर्ट पैराग्राफ जो कि 4 नंबर का होगा, और आपका जो लेटर राइटिंग रहेगा वो कितने का रहेगा आपका, 5 नंबर का, ठीक है। और उसी तरह से थर्ड चीज जो है आपको डायग्राम के थ्रू, पिक्चर के थ्रू, ग्राफ के थ्रू, मैप के थ्रू, चार्ट के थ्रू, टेबल के थ्रू या फ्लो चार्ट के थ्रू एक, अ, शॉर्ट राइटिंग बेस्ड क्वेश्चन आएगा और उसका कितने मार्क्स होंगे, उसके भी 5 मार्क्स यहाँ पर रहेंगे। तो इस तरह से आपका राइटिंग सेक्शन होता है। ग्रामर सेक्शन की अगर हम बात करें तो ग्रामर सेक्शन में देखिए क्या-क्या आपके पास टॉपिक हैं। सबसे पहला टॉपिक आपका टेंसेस हो गया, सेकंड आपका एक्टिव पैसिव हो गया, थर्ड आपका डायरेक्ट इनडायरेक्ट हो गया और फोर्थ आपका मॉडल्स हो गया। इन सबसे आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगर हम बुक की बात करें तो टेक्स्ट बुक आपकी हो गई, दो बुक होती हैं आपकी, पहली आपकी गोल्डन रेज है और दूसरी आपकी क्या है, रिसोल्यूशन। तो गोल्डन रेज के दो पार्ट यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं, पहले पार्ट में जिसमें कि आपकी स्टोरीज हैं और दूसरे में क्या है, पोएट्रीज हैं। तो यहाँ से आपको क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है। इसी तरह अगर हम आगे चलें रिसोल्यूशन से यहाँ पर आपको क्वेश्चन पूछे जाने हैं। रिसोल्यूशन से भी क्या है आपको, आपकी सेकंड बुक है, वहां से भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। अब सबसे मेन और इंपॉर्टेंट बात की कौन-कौन से चैप्टर्स जो हैं इस बार एग्जाम में नहीं आएंगे। अच्छा, ये चीज एक और ध्यान रखिएगा कि रोड सेफ्टी से भी आपको 4 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इस रोड सेफ्टी के ऊपर हम एक प्रॉपर पूरा वीडियो रखेंगे और उसके अंदर से ही आपको सारे क्वेश्चंस देखने को मिल जाएंगे। तो इसीलिए वो वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है आपके लिए। अगर आप उस वीडियो को देखेंगे तो आपको बहुत अच्छा खासा आइडिया लग जाएगा कि किस तरह से आपको रोड सेफ्टी के ऊपर, अ, आपकी जो स्किल है, आपकी जो राइटिंग स्किल है उसको बढ़ाना है, ठीक है। तो चलिए अब देख लेते हैं कि कौन-कौन से चैप्टर जो हैं, कौन-कौन से लेसन्स जो हैं इस बार हटाए गए हैं, डिलीट किए गए हैं। यहाँ देखिए, यहाँ क्लियरली मेंशन किया हुआ है कि डिलीटेड चैप्टर ऑफ 2021, यानी कि 2021 के डिलीट किए हुए चैप्टर कौन-कौन से हैं। डिलीट किए हुए चैप्टर कहने का मतलब ये है कि ये सभी चैप्टर्स इस बार एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे। तो कौन सा हो गया, अगर हम पहली बुक की बात करें गोल्डन रेस की, तो यहां से आपका on violence, a hero, lady और टाइगर, the betrayal of faith और an elegy on the death of a mad dog, ये जो पोयम है ये भी इस बार एग्जाम में नहीं पूछी जाएगी, ठीक है। इससे कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा। अगर हम सेकंड बुक की बात करें रिसोल्यूशन की, तो यहां से, अ, growing up pains, purple jar, the man who knew too much और हाई महाराजा, ये सारे चैप्टर एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे। तो इसीलिए आपको इन चैप्टर्स के अलावा जो बचे हुए चैप्टर्स हैं वो पढ़ने हैं, इन्हें आपको इस बार नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो thanks a lot for watching this video और आप सभी को बेस्ट ऑफ लक 2021 के एग्जामिनेशन के लिए, और अपनी तैयारी में लग जाइए क्योंकि हम हमारे चैनल पर आपके लिए पूरा कोर्स जो है लेकर आने वाले हैं, तो इसीलिए चैनल पर बने रहिए। Thanks a lot again.